आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं Osteo Arthritis के बारे में तो Osteo Arthritis को हम Degenerative Joint Disease भी बोलते हैं क्यों बोलते हैं क्योंकि देखिए यह एक बोन है और दूसरी बोन है और यह दूसरी बोन है एक बोन को दूसरी बोन पर फ्रिक्शन फ्री ग्लाइड प्रोवाइड कराता है ठीक है ताकि यह मूव कर सके ग्लाइड कर सके और क्या करता है यह काम करता है अब Osteo Arthritis के केस में क्या होता है यह जो हमारा सर्फेस पे आर्टिकुलर कार्टिलेज प्रेजन है जो की फ्रिक्शन फ्री ग्लाइड प्रोवाइड कराता है इसका इसका डीजनरेशन होना स्टार्ट हो जाता है क्यों स्टार्ट हो जाता है विकॉस आफ मैनी रीजन पिकॉस आफ और ज यह एक degenerative joint disease है, मैंने आपको पहले भी बदाया था, और यह most common form of arthritis है, तो बहुत सारे तरीके यह अलग और arthritis भी होते हैं, जैसे की rheumatoid arthritis हो गया, ठीक है, तो यह सबसे common type का arthritis होता है, ठीक है, affecting millions of people worldwide, ठीक है, अब जैसे की हम यह देखते है, यह हमारा synovial joint है, ठीक है, तो यह healthy synovial joint है, इसमें कैया है यह हमारी एक bone इसके तो यह क्या होता है एक बोन को दूसरी बोन पर मतलब मूव करने में गलाइड करने में हेल्प करता है बड़ देखिए यह औस्टियो आर्थरेटिस का केस है इसमें क्या होता है यह चो काटिलेज प्रेजन होता है तो यह एक बोन होता है दूसरी बोन पे क्या करेगी रब करेगी तो क्या होगा friction जनरेट होगा और उसके पाद क्या होता है इसका रेटी कुष्ण का काम करता है इसका degeneration होना start हो जाता है जो की pain cause करता है ठीक है all through the osteoarthritis can damage any joint मतलब जो osteoarthritis होता है वो किसी भी joint को affect कर सकता है लेकिन most commonly यह हमारे weight-paring joint जो की कौन से होते है hip joint और knee joint को most commonly affect करता है ठीक है अब यहाँ पर क्या दे रखा है osteoarthritis की gratings दिखा रखें stages of knee osteoarthritis यह grades तो इसके चार grades होते है first is doubtful second is mild third is moderate and fourth is severe grade of osteoarthritis तो mild में क्या होता है minimum disruption होता है तो there is a already 10% cartilage loss मतलब cartilage loss start हो जाता है कितना percent होता है 10% होता है first stage में फिर second stage आती है joint space जैसे एक बोन है दूसरी बोन है इनके बीच में कुछ space होता है जो किसके थोरा fill होता है synovial fluid के थोरा तो इस disease में क्या होता है osteoarthritis में क्या होता है जो इनके joint का बीच का space है यह कम होने लग जाता है new bone growth यह bony growth होती है ठीके कहां पर end of the bone पर ठीके उसके पाद आती है हमारी third stage जो की कौन सी होती है moderate level की stage इसमें क्या होता है moderate joint space reduction मतलब joint space और कम हो जाता है ठीके और gaps in the cartilage can expand until they atteign the bone मतलब जो एक ओण होती है वह दूसरी बूनसे टकराने लग जाती है मतलब तब तक काटीलेज सब्सक्राइब लिस चाeso धिलेग सावे जब तक की छुर् club तरक तक को क्या होता है कि यह सब्सक्राइं के मतलब इतना लावन चंटकर के कर लाटा है बहुत ऐसे बोल सकते हो माइन बल्कुल माइन बचा होता है बाकी का पूरा जॉइंट स्पेस के होता है रिड्यूस हो चुका होता है 60% of cartilage 60% ज्यादा क्या होता है अल्रव क्या होता है 20 के युप क NOW यहीं प्राइम्री मिन उस्टैंड स्पेसे को ना दा है यहीं की इडियोपैतिक त्वसूर सकता है की繼enne प्रामेरी प्रामेरी इसकों कोई कॉज नहीं है को मुझा इसकोज नहीं है अर्ग कोई प्रामेर ने सब्सक्राइब नहीं है मैं आपको पहले ही बताया कि weight bearing joints में मुस्त कॉमन है क्योंकि weight ज्याधा पड़ता है तो होता है उसके बाद secondary Osteo Arthritis साय जह जहां हम और यह जहां हम लेकिन दूसरे वाले के पीछे कोई ना कोई रीजन होगा उसकी वज़ेसे क्या होगा फिर डी जरीजन्रेशन और स्टार्ट जाएगा प्रेशर काम पड़ता है हमारे वेट बेरिंग जॉइंट के अंदर वेट बेरिंग जॉइंट इसलिए पर आम बोलते हैं कि मतला अपना वेट रिड्यूस करो दाकि वेट कमाए नी के ओपर तीके उसके बाद कि इनक्टिविटी अगर परसन कुछ भी एक्टिविटी नहीं क अधिया तो इनक्टिविटी की वेज़े से और हइप थारेटिजम इसके कॉसस हो सकते हैं किसके सेकंडरी ओस्टिवाष्राटिस के अब हम देखते हैं रिस्ट फैक्टर मतलब कि कौन से ऐसी चीज़े हैं जिनकी वेजसे अस्टिवाष्राटिस होने की संभाबना भड़ इंक्लिविंग एज एज रेडिटर हो सकते हैं जैसे 60-50 प्लस मीनोपोजल फीमेल में बहुत कॉमन होता है क्योंकि उसमें हॉर्मोनल जेंजिस बहुत ज्यादा होते हैं उसके बाद ऑबेसिटी का पर इनाटमिकल फ्यक्टर्स हो सकते हैं जैसे जैनेटिक अगर अगर किसी की लोगर्डे मसल वीक्नेस है जैसे की कोमर्च या फिर हैम जेकन होता है और उनमें पिसी प्राफ इंजरी हो सकती है तब हमारे जॉइंट पे हमको क्या सिम्टम्स देखने को मिलते हैं तो हमको क्या होगा पेन होगा लिमिटेशन इन दा मुमेंट करने में प्रॉब्लम आगी जितना रेंज ओव मोशन है जॉइंट का वो रिड्यूस हो जाएगा पेन होगा पेशंट को स्टिफनेस होगा कुछ लेवल तक कुछ दीगरी का ब्रेक्षिंक्ष उसको बोलते हैं किले प्रेङ्ट को हमको प्रॉअट में एवल्य आगर मुस्तों पंधिकिमिक्र ओल लेवल तक कंदा डीगरी का ब्रेक्शन सेटकराव जो Inn को क्यों चोन आपको आपको बुलेगा कि मेरे को बलते है कि एक बोन दूसरी बोन पर टकराती है ना तो उसकी वादे क्रिपटर साउंड डवलब होता है ठीक है उसकी बाद जॉइन्ट इफ्यूजन मतलब फ्लूइड भर सकता है कभी कभा जॉइन्ट में और डिफिकल्टी इन वॉकिंग मतलब पेशन्ट को एम्विलेशन के टाइम प पेशन्ट के अंदर ठीक है और क्या देखने को मिलता है जॉइन्ट स्पेस रिड्यूजन हो जाता है वह भी आपको देखने को मिलता है अब क्या होता है इसका मैनेजमेंट क्या हो सकता है इसका मैनेजमेंट दो टाइप के हो सकता है यह तो फार्मकोलोजिकल मैनेजमेंट तो फार्मकोलोजिकल मेनेजमेंट में क्या होता है एंसेट्स देते हैं पेशन्ट को एंसेट्स मतलब नॉन इस्टिरोइडल एंटी इंफ्लामेटरी ड्रक्स तीक है उसके बाद क्या होगा पेइन रिड्यूस के लिए उसके बाद इंट्रा-ार्टिकुलर इंजेक्शन्स ल कर िड़ को पैसो करेंगे सबंसे तो का अगर हम उसको मनेजमेंट करा रहे है तो सबसे पहले हम वाम-प से प्रियो साइट्पीर लिगो यहाई कि वादल की मौत्स हैं तो कोड़िटरम की हiblडा है तो कि दो कि क्या करांगे तो कि क्या करांगे मॉधी स्टैंडनिंग कराए कुछ भी करा सकते हैं, स्वीमिंग, वोकिंग, साइक्लिंग, तो इसमें हम कुछ भी करा सकते हैं, एरोबिक एक्सराइज प्रोग्राम में, उसके बाद कूल डाउन के साथ हम क्या कराएंगे, मसल स्ट्रेचिंग, ठीक है, कॉंसी मसल की शॉर्टनिंग होती है, और करेंगे तो इसमें सेशन भी हम रखेंगे 10-15 मिनट का उसके बाद पेशन को हम और क्या करा सकते हैं, फीजो तरफी मैनेज्बेंट के अंदर, मैनुल तरफी में क्या दे सकते हैं, पतेला का मोबलाइशन करवा सकते हैं, तीक है, पतेला में हम दो टाइपई गलाइड देत क्युंकि पेशन को ईयम बेसा, तीक票, आप उसको एक प्यार, के लिए केम दे सकते हैं, बाद अच्छा फ़एग डिखना थिकराबन है के बाद लिखना औरहना फ़ी तो टीक , बाद आउन मा है, आपके जिसन आपको पेशन के इप खेल, समय फोबल्र और बाद पार के ओपर एक पूरा वीडियो बना रहा है अपने चैनल पर आप उसका लिंक डिस्क्रिप्चिन से ले सकते हैं क्योंकि इसमें क्यों होता है औस एक प्रोग्राम होता है और हो एक साइस्साइज प्रोग्राम उसके उपर मैंने separately video बना रखा है आप वो video भी देख सकते हैं ठीक है उसके बाद क्या है अगर इन सबसे भी patient को फायदा नहीं होता है तो फिर उसको बाद क्या होता है last option होता है surgery का surgery में हम क्या करते हैं उस joint को हम replace करके उसकी जगे artificial joint लगाते हैं ठीक है तो उस surgery का होता है THR या TKR मतलब total hip replacement और total knee replacement भी हमको करना बढ़ जाता है कहीं बार अगर patient grade 4 या severe stage पे होता है तब thank you for watching thank you for watching this video अगर आपको इस video अच्छा लगा है तो जादा सजादा लोगों को साथ इसको share करो और don't forget to subscribe आड चैनल